Dear students of class six, my name is S P Sharma. मैं आपको मैथ NCERT की किताब से चैप्टर नंबर फर्स्ट के विषय में कुछ बताने जा रहा हूँ। आप ध्यान से सुने, क्योंकि यह एक्सरसाइज आपको स्वयं सॉल्व करनी है। चैप्टर नंबर फर्स्ट, जैसा कि आप जानते हैं, आपके पहले चैप्टर का नाम है अपनी संख्याओं की जानकारी, और आप इसे पढ़ भी चुके हैं। हमें संख्याओं की जानकारी क्यों आवश्यक है? क्योंकि संख्याओं के द्वारा हम किसी वस्तु को गिन सकते हैं, हम यह जान सकते हैं कि संख्याएँ हमें सूचनाएँ देती हैं कि हम कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं और भी इत्यादि चीज़ें। अब यदि हम सबसे पहले देखें तो संख्याओं की तुलना, एक टॉपिक आया संख्याओं की तुलना। संख्याओं की तुलना का आशय यह है, तुलना करने का मतलब होता है किन्हीं दो वस्तुओं के बीच में ध्यान से देखना कि यह वस्तुएं क्या हैं, जैसे कौन सी छोटी है, कौन सी बड़ी है। अब पहली बार है कि आप प्रयास कीजिए, इसे आप सॉल्व भी कर लीजिएगा कॉपी में। ये एक्सरसाइज के क्वेश्चंस नहीं हैं बट इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले आया है कि क्या आप तुरंत ज्ञात कर सकते हैं कि प्रत्येक पंक्ति में कौन सी संख्या सबसे बड़ी और कौन सी संख्या सबसे छोटी है। जैसे तीन, तीन सौ बयासी, चार हज़ार नौ सौ बहत्तर, अट्ठारह, उनसठ हज़ार सात सौ पचासी एंड सात सौ पचास। इन संख्याओं में सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या कौन सी है? बच्चों, इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या उनसठ हज़ार सात सौ पचासी सबसे बड़ी तथा अट्ठारह सबसे छोटी संख्या है। ऐसे ही यदि आप इन प्रश्नों में देखें तो इन संख्याओं के मध्य कोई एक संख्या सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी दी गई है, इसे आप कॉपी में सॉल्व कर लीजिएगा। नेक्स्ट चलें। अब आपको बताना है, तुलना करने के आधार पर ही है कि प्रत्येक समूह में सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्याएं ज्ञात कीजिए, इसे भी आप ज्ञात कर लेंगे। नेक्स्ट, आप कितनी संख्याएं बना सकते हैं?
इसमें दिया गया है कि मान लीजिए आपके पास अंक सात, आठ, तीन और पाँच हैं, इनमें इन अंकों में चार अंकों वाली भिन्न भिन्न ऐसी संख्याएँ बनाने को कहा जाता है कि एक संख्या में कोई भी अंक दोबारा ना आए। इस प्रकार संख्या सात, आठ, तीन, पाँच तो बनाई जा सकती है, परंतु सात सात, तीन, पाँच नहीं। इन चार अंकों को जितनी संख्याएँ बना सकते हैं बनाइए। आपको सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या कौन सी प्राप्त होती है? यह सबसे बड़ी संख्या आठ हज़ार सात सौ तिरपन और सबसे छोटी संख्या तीन हज़ार पाँच सौ अठहत्तर है। दोनों में अंकों के क्रम के बारे में सोचिए। क्या आप बता सकते हैं दिए गए अंकों में सबसे बड़ी संख्या किस प्रकार ज्ञात की जा सकती है? अपनी प्रक्रिया को लिखिए। बच्चों, इसमें भी दिया गया है, बिना पुनरावृत्ति किए दिए हुए अंकों का प्रयोग करके चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनाइए। बच्चों, सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए हम सबसे बड़े अंक को लेना स्टार्ट करते हैं, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा और फिर ऐसे चलते रहते हैं। इसमें हम इसमें हम अवरोही पर ध्यान देते हैं। घटते क्रम घटते क्रम का मतलब सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या होगी, फिर उससे छोटी संख्या होगी। अगली बार हम संख्याओं के स्थान को आपस में बदलते रहते हैं ताकि हमें सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या मिल जाती है। इसको भी आप सॉल्व कर लें। नेक्स्ट, आप में आरोही और अवरोही दिया गया है। आप आरोही और अवरोही जानते हैं। आरोही का मतलब बढ़ते हुए क्रम में, बढ़ते हुए क्रम का मतलब सबसे पहले सबसे छोटी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या, फिर उससे बड़ी संख्या, तथा अवरोही का मतलब घटते हुए क्रम। घटते हुए क्रम का मतलब हम सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या लेंगे, फिर उससे छोटी संख्या लेंगे, फिर उससे छोटी संख्या लेंगे, ऐसे। तो इसको भी आप लोग कॉपी में कर लीजिएगा। संख्याओं को आरोही और अवरोही में व्यवस्थित करना है। अब हम पहुंचते हैं अपनी एक्सरसाइज पर। अपनी एक्सरसाइज को भी हम इस बार जो आप पढ़ चुके हैं वही है, इसलिए हम सॉल्व नहीं कर रहे हैं। आपको ध्यान देना है, यदि आप नहीं कर पाएंगे तो उस एक्सरसाइज को हम जो भी क्वेश्चंस आप बताएंगे हम उन्हें आपको सॉल्व करके भी बताएंगे, ठीक है। इसलिए ध्यान दें।
exercise 1.1, इसे भी आपको कॉपी में करना है। जैसे रिक्त स्थानों को भरिए। एक लाख, एक लाख में कितने दस हजार होते हैं? एक मिलियन में कितने सौ हजार होते हैं? एक करोड़ में कितने दस हजार होते हैं? एक करोड़ में कितने मिलियन होते हैं? तथा एक मिलियन में कितने लाख होते हैं? सामान्य सा क्वेश्चन है, आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सही उत्तरों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्याओं को लिखिए। इसे आपको अंकों में लिखना है। अंकों में मतलब जैसे इसमें दिया गया है तिहत्तर हजार, तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। आप जानते हैं बच्चों, आपने पिछले क्लास में पढ़ा भी है क्योंकि ये पुनरावृत्ति का चैप्टर है, इसलिए आप जानते होंगे कि संख्याओं में अल्प विराम कहाँ लगते हैं। सबसे पहले इकाई, दहाई और सैकड़ा, फिर अल्प विराम लगेगा, हजार और दस हजार दो अंकों के बाद, और फिर से दो दो अंकों के बाद बराबर अल्प विराम लग-, लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपयुक्त स्थानों पर अल्प विराम लगाइए। इसे भी आप कर सकते हैं, अल्प विराम लगाकर ही इसे प्रयोग करना है। बच्चों इसे आप सॉल्व करिए। जिन क्वेश्चनों को आप नहीं जान पा रहे हैं उन्हें आप नोट करेंगे और मुझे भेजेंगे, मैं आपको सॉल्व करके बता दूंगा। Thank you.